दोस्तों, अगर आपका खाता Punjab National Bank में है तो आज के इस वीडियो में आपको बताएंगे कि आप अपने बैंक अकाउंट में किस तरह से अपना aadhaar seeding कर सकते हो। तो चलिए बिना डिले किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इसके लिए ना आपको इंटरनेट बैंकिंग की ज़रूरत है, ना ही आपको डेबिट कार्ड डिटेल्स देने की ज़रूरत है। काफ़ी आसानी से आप OTP based Aadhaar seeding process को कंप्लीट करके अपना अधार कार्ड खाते से लिंक कर सकते हो। और यहाँ पर आपको बता दें कि npci से लिंकिंग की जहाँ तक बात है, तो अगर आपका कोई भी बैंक अकाउंट npci से लिंक नहीं है तो ये जो है आपका बैंक अकाउंट npci से भी लिंक हो जाएगा। लेकिन अगर लिंक नहीं होता है तो क्या करना है आगे बताएंगे, लेकिन सबसे पहले देख लेते हैं कि अपना aadhaar seeding कैसे करेंगे हम Punjab National Bank में। तो सबसे पहले आपको किसी ब्राउज़र को ओपन करके PNB सर्च कर देना है। PNB India dot in सबसे ऊपर में ही आपको दिखाई देगी। इस ऑफिशियल पेज पे आ जाना है जो कि PNB की ऑफिशियल वेबसाइट है। तो यहाँ पर आने के बाद आपको यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे। यहाँ पर आपको इंटरनेट बैंकिंग में लॉगिन करने की ज़रूरत नहीं है। तो आपको PNB के होम पेज पे ही यहाँ पर देख सकते हो, साइड में नीचे से दूसरे नंबर पे अपडेट आधार की ऑप्शन दिखाई दे रही है। इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने एक नया पेज होगा। तो यहाँ पर आप इसको पढ़ सकते हो। इंटरनेट बैंकिंग में यहाँ पर लॉगिन करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर आप देख सकते हो OTP based Aadhaar seeding और ऑथेंटिकेशन ऑफ अकाउंट यहाँ पर दिखाई दे रही है। तो यहाँ पर नीचे में आप इसको पढ़ सकते हो और नीचे में यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है click here for OTP based Aadhaar seeding, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद अब आप तीन स्टेप में अपने जो है aadhaar seeding process को कंप्लीट कर सकते हो। अकाउंट नंबर देने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं तीन स्टेप्स कौन-कौन से हैं। तो सबसे पहले आपको आपका अकाउंट नंबर देना है, फिर कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके आधार जो बैंक में रजिस्टर नंबर है उस पर एक ओटीपी आएगी। अब दूसरे स्टेप में आपको क्या करना है, जैसे कंटिन्यू करेंगे तो फिर दूसरे स्टेप में आ जाती है ओटीपी की बात। तो यहाँ पर आप जो है अपना यहाँ पर कंटिन्यू करने के बाद ओटीपी और कैप्चा डालेंगे और उसके बाद वैलिडेट पे क्लिक करेंगे। और जैसे ही आपका ओटीपी वैलिडेट हो जाता है आपको दूसरे पेज पे लेके जाएगा, जहां पर आपको आधार नंबर देना होगा और आधार ऑथेंटिकेशन कराई जाएगी। तो तीसरे स्टेप में आप यहां पर देख सकते हैं कि जैसे आधार नंबर डाल के आप कंटिन्यू करेंगे, UIDAI की तरफ से आपके आधार रजिस्टर नंबर पर एक ओटीपी आएगी और उस ओटीपी को दर्ज करने के बाद वैलिडेट पे आप क्लिक करोगे तो आपका सक्सेसफुली जो है आपके पर्सनल डिटेल्स बैंक अकाउंट में जो भी है और जो आपके आधार पर है वो आपका शो हो जाएगा। और इसी प्रोसेस को फॉलो करने के बाद आपका सक्सेसफुली बैंक अकाउंट में aadhaar seeding की प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगी। तो चलिए अब हम यहाँ पर प्रोसेस को आगे बढ़ाते हैं। ये प्रोसेस थी चूँकि तीन स्टेप में ही हो जाती है, तो चलिए यहाँ पर हम अपना अकाउंट नंबर डाल के कंटिन्यू पर क्लिक कर देते हैं। तो यहाँ पर हमने अपना अकाउंट नंबर डाल दिया है। चलिए कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं। कंटिन्यू पे हमने क्लिक किया। अब यहाँ पर हमसे ओटीपी मांगा जा रहा है और कैप्चा डालने को बोला जा रहा है। तो कैप्चा तो यहाँ पर शो नहीं हो रही चूँकि इंटरनेट कनेक्शन शायद मेरा स्लो है, जिसकी वजह से ये कैप्चा लोड नहीं हुई है और ओटीपी भी मुझे अभी तक मिला नहीं है। तो चलिए हम यहाँ पर कैप्चा को फ़िलहाल रिफ़्रेश करके देख लेते हैं। तो यहाँ पर हमने रिफ़्रेश पे क्लिक किया है तो कैप्चा अभी तक नहीं आई है। एक बार फिर से रिफ़्रेश कर लेते हैं यहाँ पर। तो चलिए अब यहाँ पर देख लेते हैं कि कैप्चा अभी भी नहीं आई है। तो लगे हाथ एक बार और रिफ़्रेश कर लेते हैं। तो कैप्चा फिर भी नहीं आई। अब जाके कैप्चा जो है यहाँ पे आ चुका है, लेकिन ओटीपी अभी तक मुझे रिसीव नहीं हुआ। अब यहाँ पर दिक्कत क्या है कि बैंक एक तरफ सरकारी है और दूसरी तरफ जो बैंक में रजिस्टर्ड नंबर है ना वो भी सरकारी है। मतलब बीएसएनएल का सिम कार्ड है और इस पर मैसेज जो है अभी भेजोगे तो हो सकता है दो तीन घंटे बाद ही रिसीव हो, कभी-कभी हो जाता है ऐसा। लेकिन अभी ओटीपी शायद बैंक ने भेजा नहीं है। तो यहाँ पर मेरे नंबर पर ओटीपी तो आई नहीं है। तो देख लेते हैं थोड़ा देर और उसके बाद हम यहाँ पर वैलिडेट पे क्लिक करते हैं। तो दोस्तों बहुत देर इंतज़ार करने के बाद वीडियो स्किप किया, उसके बाद बहुत देर इंतज़ार करने के बाद जो है मुझे ओटीपी बैंक की तरफ से रिसीव नहीं हुआ है। तो दोस्तों हम आगे की प्रोसेस आपको नहीं दिखा सकते हैं। तो अगर आपको ओटीपी मिल जाती है और तो आप कैप्चा डाल के वैलिडेट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट स्टेप में आपसे आधार नंबर मांगी जाएगी, फिर आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर रजिस्टर है उस पर यू I D I की तरफ से ओटीपी आएगी। उस ओटीपी को डाल के आप अपना जैसे इसको कंटिन्यू करेंगे ना, आपकी जो आधार की डिटेल्स है वो आपके सामने होगी और फिर आपका जो आधार सीडिंग का प्रोसेस है वो काफ़ी आसानी से कंप्लीट हो जाएगा। इंटरनेट बैंकिंग कोई ज़रूरत नहीं है, जैसा कि अभी आप यहाँ पर देख सकते हो। तो मैं यहाँ पर प्रोसेस करके नहीं दिखा पा रहा हूँ क्योंकि हमने बहुत ट्राई किए हैं, यहाँ पर मुझे ओटीपी नहीं मिल रहा है। आप लोगों को ओटीपी मिल रहा है कि नहीं कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। लेकिन ये था Punjab National Bank में अपना आधार कार्ड सीड करने का यानी लिंक करने का प्रोसेस। अब बात करें देखिए, अगर आपका कोई भी बैंक npci से लिंक नहीं है तो ये अगर बैंक यहाँ पर आधार सीडिंग कंप्लीट करने के बाद आठ दस दिन वेट करिए और अगर यू I D A I के वेबसाइट पर ये शो नहीं होता है कि आपका कोई भी खाता लिंक है तो फिर आप जो है PNB का एक फॉर्म आता है जो कि आधार सीडिंग फॉर्म है। इस फॉर्म को फिलअप करने के बाद आप अपने ब्रांच में जमा दे सकते हैं और उसके बाद हंड्रेड परसेंट जो है आपका npci से लिंक कर दिया जाएगा आपका खाता। तो इस तरीके से आप जो है PNB के अंदर अपने आधार सीडिंग प्रोसेस को कंप्लीट कर सकते हो। उम्मीद है कि वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं किसी नई वीडियो में, दीजिए इजाज़त। Thank you.